Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुप्तकाल में मूर्तिकला का इतिहास का अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, गुप्तकाल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, गुप्तकाल के शासकों का कालक्रम और जो इम्पोर्टेंट शासक हैं उन सभी के बारे में हमने पहले वाले वीडियोज़ में काफ़ी कुछ बताया है। तो आप पहले वाले वीडियोज़ को YouTube channel IndiaOldDays के प्लेलिस्ट में जाके और गुप्तकाल में देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं गुप्तकाल में मूर्तिकला का इतिहास, ठीक है। वास्तुकला के समान ही मूर्तिकला का भी गुप्तकाल में अत्यधिक विकास हुआ था। तो वास्तुकला जैसे मंदिर वगैरह हैं, इनका तो हुआ ही हुआ था विकास। इसके अलावा गुप्तकाल में मूर्तिकला का भी विकास हुआ था। गुप्त का, गुप्त सम्राटों के संरक्षण में भागवत धर्म का पूर्ण विकास हुआ तथा उनकी सहिष्णुता की नीति ने अन्य धर्मों एवं संप्रदायों को फलने फूलने का अवसर प्रदान किया। परिणाम स्वरूप इस काल में विष्णु, शिव, सूर्य, गणेश, स्कंद, कुबेर, लक्ष्मी, पार्वती, दुर्गा, सप्तमातृकाएं आदि विभिन्न हिंदू देवी देवताओं की प्रतिमाओं के साथ साथ बुद्ध, बोधिसत्व एवं जैन तीर्थंकरों की मूर्तियों का भी निर्माण किया गया। गुप्तयुगीन मूर्तिकारों ने कुषाणकालीन नग्नता एवं पूर्व मध्यकालीन प्रतीकात्मक सूक्ष्मता के बीच संतुलित समन्वय स्थापित करने में सफलता प्राप्त की। जहां कुषाण काल में पारदर्शन वस्त्र विन्यास का प्रयोग मांसल सौंदर्य को प्रकट करने के लिए किया जाता था, वहीं गुप्तकाल में इसका प्रयोग इसे आवृत करने के लिए किया जाने लगा था। यही कारण है कि गुप्त मूर्तियों में आद्योपांत आध्यात्मिकता, भद्रता एवं शालीनता दृष्टिगोचर होती है। यहाँ तक कि इस समय की बनी बुद्ध मूर्तियां भी गंधार शैली के प्रभाव से बिल्कुल अछूती हैं। कुषाण मूर्तियों के विपरीत उनका प्रभामंडल अलंकृत है। अब देखिएगा बौद्ध मूर्तियां, जो गुप्त युग की तीन बौद्ध मूर्तियां उल्लेखनीय हैं। देखिएगा कौन कौन सी, सारनाथ की बुद्ध मूर्ति, मथुरा की बुद्ध मूर्ति, सुल्तानगंज की बुद्ध मूर्ति। अब हम यहाँ पर एक एक मूर्ति के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिएगा सारनाथ की बुद्ध मूर्ति। तो बौद्ध मूर्तियां अभय, वरद, ध्यान, भूमि स्पर्श, धर्म चक्र परिवर्तन आदि मुद्राओं में हैं। इनमें सारनाथ की बुद्ध मूर्ति अत्यधिक आकर्षक है। यह दो फुट चार इंच ऊंची है। इसमें बुद्ध पद्मासन में विराजमान है तथा उनके सिर पर अलंकृत प्रभा मंडल है। उनके बाल घुंघराले तथा कान लंबे हैं। उनकी दृष्टि नासिका के अग्रभाग पर टिकी हुई है। यह धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा में है। कलाकार को बुद्ध के शांत तथा निःस्पृह भाव को व्यक्त करने में अद्भुत सफलता मिली है। इसकी आध्यात्मिक अभिव्यक्ति, गंभीर मुस्कान तथा शांत ध्यानमग्न मुद्रा भारतीय कला की सर्वोच्च सफलता का प्रदर्शन करती है।
मथुरा की बुद्ध मूर्ति। मथुरा की गुप्तकालीन बुद्ध मूर्तियों में दो विशेष रूप से उल्लेखनीय मूर्तियाँ हैं। दोनों खड़ी मुद्रा में हैं, जिनकी ऊंचाई सात फुट ढाई इंच के लगभग है। पहली मूर्ति जो मथुरा के जलालपुर से मिली है, मिली थी, इसमें बुद्ध के कंधों पर संघाटी है। उनके बाल घुंघराले हैं, कान लंबे हैं तथा दृष्टि नासिका के अग्रभाग पर टिकी हुई है। उनके मस्तक के पीछे गोल अलंकृत प्रभा मंडल है। दूसरी मूर्ति भी अत्यंत आकर्षक एवं कलापूर्ण है, जिसके मुख की शांति तथा ध्यान मुद्रा दर्शनीय है। बुद्ध की मुद्रा शांत एवं गंभीर है तथा चेहरे पर मंद मुस्कान का भाव व्यक्त किया गया है। मथुरा शैली में निर्मित बुद्ध की अकेली ऐसी प्रतिमा जो कुषाण कला से प्रभावित है, कुमारगुप्त प्रथम जो 415 से 455 ईस्वी में शासक था, के समय ये मनकुंवर अर्थात इलाहाबाद में यहाँ से मिलती है। यह अभय मुद्रा में सिंहासन पर आसीन है। इसका सिर मुंडित तथा ऊर्ध्व भाग नग्न तथा मांसल है। ऐसा प्रतीत होता है कि इस कला को का बाद में पूर्णतया त्याग कर दिया गया था, क्योंकि यह तत्कालीन सौंदर्य बोध के अनुकूल नहीं थी। अन्य सभी मूर्तियों के सिर पर घुंघराले बाल दिखाए गए हैं। अब देखिएगा सुल्तानगंज की बुद्ध मूर्ति। पाषाण के अलावा इस काल में धातुओं से भी बुद्ध मूर्तियां बनाई गई। इनमें सुल्तानगंज, जो बिहार के भागलपुर जिले में स्थित है, की मूर्ति विशेष रूप से उल्लेखनीय है। ताम्र निर्मित यह मूर्ति साढ़े सात फुट ऊंची है। बुद्ध के बाएं हाथ में संघाटी है तथा उनका दायां हाथ अभय मुद्रा में है। संघाटी का घेरा पैरों तक लटक रहा है। यह मूर्ति भी अत्यंत सजीव तथा प्रभावशाली है। वैष्णव मूर्तियाँ। गुप्त शासक वैष्णव मत के पोषक थे, अतः उनके समय में भगवान बुद्ध विष्णु की बहुसंख्यक प्रतिमाओं का निर्माण किया गया। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विष्णु पद नामक पर्वत पर विष्णु स्तंभ स्थापित करवाया था। स्कंदगुप्त के काल में भगवान विष्णु की एक मूर्ति स्थापित की गई थी। गुप्त काल की विष्णु मूर्तियां चतुर्भुजी हैं। मथुरा, देवगढ़ तथा एरण से प्राप्त मूर्तियां उल्लेखनीय हैं। एरण से वाराह रूपी विष्णु की एक मूर्ति मिली है, जिस पर हूण नरेश तोरमाण का लेख अंकित है। शैव मूर्तियां। गुप्तकाल में शिव की भी मूर्तियां मिली हैं। ये शैव मूर्तियां लिंग तथा मानवीय दोनों ही रूपों में मिलती हैं। लिंग में ही शिव के एक अथवा चार मुख बना दिए गए हैं। इस प्रकार के लिंग मथुरा, भीटा, कौशांबी, करमदंडा, खोह, भूमरा आदि स्थानों से मिलते हैं। इनमें करमदंडा से प्राप्त चतुर्मुखी तथा खोह से प्राप्त एकमुखी शिवलिंग उल्लेखनीय है।
एक मुखी शिवलिंग भूमरा के शिव मंदिर के गर्भगृह में स्थापित है। इन मूर्तियों को मुखलिंग कहा जाता है। मुखलिंगों के अलावा शिव के अर्धनारीश्वर रूप की दो मूर्तियां मथुरा संग्रहालय में सुरक्षित हैं। विदिशा के शिव के हरिहर स्वरूप की एक प्रतिमा मिली है जो इस समय दिल्ली संग्रहालय में है। अन्य देवी देवताओं की मूर्तियां देखिएगा। तो इन सभी हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों के अलावा भी गुप्त काल में अनेक देवताओं की मूर्तियों का निर्माण किया गया। भूमरा के मंदिर में यम, सूर्य, ब्रह्मा, कुबेर, गणेश, स्कंद, इंद्र, महिषमर्दिनी अर्थात दुर्गा आदि की मूर्तियां दीवारों के चत्ते गवाक्ष पट्टियों में बनी हुई हैं। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने गुप्तकालीन जो मूर्ति कला है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की और एग्जाम की दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को बार-बार देखें, याद करें और कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यदि कोई गलती हो तो आप सुझाव भी दे सकते हैं। ठीक है, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays में।